श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, धन की जरूरत किसे नहीं होती। अगर आप लक्ष्मी की प्राप्ति चाहते हैं तो इन उपायों को जरूर करें। अगर किसी ने आपसे उधार लिया है या आपने किसी से उधार लिया है और लौटाने में आसानी है, आप लौटा नहीं पा रहे हैं या वो सामने वाला नहीं लौटा पा रहा है, आपके घर में आप नौकरी तो करते हैं, व्यवसाय तो करते हैं, लेकिन तरक्की इतनी ही है कि घर चल पा रहा है बस, आप कभी भी धन एकत्रित नहीं हो पा रहा। आप सोचते हैं कि हम अपनी हर इच्छा पूरी करें, लेकिन उस इच्छा को पूरी करने के लिए आपके पास धन है ही नहीं। तो आप, हम बता रहे हैं उन उपायों को अवश्य करके देखें। पूरी निष्ठा और विश्वास के साथ इन उपायों को करेंगे तभी आपको इसका पूर्ण फल प्राप्त होगा। अगर किसी से धन वापस लेना है या फिर आपको चुकाना है किसी का धन, या घर में धन की कमी है, तो आप यह उपाय शनिवार की शाम या फिर रविवार की शाम को करें। इस उपाय को करने के लिए आपको शाम का वक्त चुनना है। शाम के समय आप एक लौंग और एक इलायची को अपनी हथेली पर रखें और माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए आप उसे हवन में समर्पित कर दें। माता से प्रार्थना करें कि आपका जो अटका हुआ धन है वह वापस मिल जाए और आपको जो जिसका धन चुकाना है वह आप चुका पाएँ। आपके घर में सुख समृद्धि और शांति के लिए इस उपाय को अवश्य करें। और जो हमने हवन में लौंग और इलायची डाली थी, जल जाने के बाद में उसका धुआं पूरे घर में फैला दें। ऐसा करने से आपके घर में नेगेटिविटी यानी नकारात्मकता दूर हो जाएगी। आपके घर के मुख्य द्वार से सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश करेगी। घर में लक्ष्मी का हमेशा वास रहेगा। आप इस उपाय को शनिवार की शाम को करें, लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए करें, कर्ज मुक्ति के लिए करें। इस उपाय को अवश्य कर लें। और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। धन्यवाद।